मंदसोय में पुलिस कर्मी की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आने के बाद पूरा पुलिस महकमे के उपर संकट के बादल मनराने लग गए थे इसी संकट को दूर करने के लिए मंदसोय के यशोधर्मन थाने में पदस्त आरक्षक संतोष जोशी ने अपने गर पर हावन और पुजन किया और इस माध्यम से संतोष जोशी ने पुलिस महकमे के उपर आये इस संकट को दूर करने की कामना की साधी ही संतोज जोशी ने सबी पुलिस करिमों के स्वास्त और स्वाकुशल रहने तता अपने कर्टवे पत पर अपना कर्टवे निभाने की काम ना की आई ये विनायत शर्मा की एक खास रिपोर्ट आपको दिखाते हैं अपना की एक खास रिपोर्ट आपको दिखाते हैं इसमें लिंक रोड इस्थित मा आश्रई इस्थल पर संगठन की युआओ द्वारा वरक्ष रोपन किया गया एवं संगठन द्वारा लोगों को व्रक्ष लगाने के लिए अपिल किये गया इस मोके पर माधुर्गा ब्रह्मचारणी सेवा समिती के सचिक राजे सहले अरपी दूबे तरूं कुमार जाटव अमित पारासर प्रियांश सहू अनिकेत कालावत रहूल शर्मा नीरत जाटव आदि मोजुत रहे सिरोंच से राजे सहले की रिपोर्ट काँ पर आगे अटेक देवास में ही पर सिया में केसी हालत है किसान के हालत कैसी अभी अब एक खाना लाया था उसको एक्सीडेन हो गया आगे इन्दॉर प्रशासन से कोई नहीं आया अबितर किस तरह से किसान परेशान हो रहा प्रशासन से कोई सुनवाई नहीं हो रही है आज वही दिन है जब प्रशासन को प्रशासन को गोली मारी गई थी आज ही के दिन वो दिन था और आज फिर आप लोग रोड पर एक प्रशासन किसान किस तरह से परेशान है प्रशासन कोई ध्यान नहीं दे रहा है भारती जनता युवा मोर्चा उत्तर मंडल द्वारा प्रदान मंत्री स्री नरेंद्र मोदी के दूसरे कारिकर्ण का प्रथम वर्श पून होने पर सेवा का संकल्ग लेते हुए मास्क वित्रन का कारिक्रम आज़ित किया गया जानकारी देते हैं मोर्चे की मीडिया प्रभारी अधित्य मरोटिया ने बताया कि निरंतर जन जागरुकता की माध्यम से मास्क वित्रन का कारिक्रम साथ देवस्ते किया गया इस कारिक्रम में भारती जनता युवा मोर्चा जिला अध्यक्ष हितेश चुकला महामंत्री मितुन वक्ता भारती जनता पारटी कुप्तर मंडर अध्यक्ष अडवेंद सारस्वत मोर्चा गतिविदी प्रभारी उमेश पारिक सह प्रभारी चंद्रशेकर निगम युवा मोर्चा मंडर अध्यक्ष महेंद्र परिहार मांडर महामंत्री गणेश फगवार पंकस सेथिया, मंडल आइटी सल प्रवारी आकाश निगम, उपाद्यक्ष सुमित जोशी मुकेश माली मयंक मावर पुलकित पटवा, गोही सुर्योंची प्रफुल शर्मा लवेश ब्रिजवानी, अयो अन्य कारीकरता मोजूद रहे, जिनोंने सोशल डिस्टेंस का पालन कर इस कारीकरम को संपन कराएगे, राजनती खल्चर भीरो रिपोर्ट, अधरी जनता युवा मोर्चा द्वारा जो मास स्वित्रित करें, जियो वह साथ दिवस पूरे हो गए, उस उपलक्ष पर, तो आपका क्या कहना है? आज जनता भालची के जिशक की कजार मंत्री, आदरी निननमोजी के शेवर्ट स्वित्रों लोगने पर राजनता भालची ने भियान कलू करा था साद दिवसी का, आज वो साद दिवसी का समावत हो रहा है, इस अधर पर विर्यंत कर जो साद दिन से मार्क वित्रम गाई र हमावन है, और हमने जुआ महुचा के माधियां से, रिकोल्ड पर और संधिकागे पर जिन्होंने मार्क नहीं लगाए हैं, उन्होंने मार्क पिना कर ये स्ट्राडेजर भिया जा रहा है उपस्थित अध्यक्षगण और मेरे वो गरीब भाई और बहन, जो हाट ठेले में, गुम्टी में, सड़क पर रखकर, जिनको हम पत्थ विक्रेता कहते हैं, सामान बैच कर छोटी मोटी दुकान और गुम्टी चला कर, काम भंदा और व्यवसाय करते हैं, ऐसे मेरे सभी प्रिये बहनों भाईयों, आज मुझे बताती हो, खुसी है, कि हमारे सभी नगर डिगम, नगर पाइल का और नगर पंचायत हों, कई दिनों से काम रुके पड़े हैं, कई ऐसे काम होते हैं, कि जिनके लिए ततकाल, अंटाइट फंड की जरूरत होती है, अभी बरसात भी आ गई है, वैसे तो मानसून बीस को आना था, लेकिन निसर्ग तूफान की बज़े से, पूरे प्रदेश में कई जगे धुआधार बरसात हुई है, उसके कारण परिसानिया भी हुई है, अब कई नगरी निकावे में ऐसे कई छोटे छोटे काम है, जो ततकाल करना जरूरी है, और नहीं तो बरसात में बहुत दिक्कत होगी, इसके लिए धनका भाव था, आज मुझे बताती हूँ खुसी है कि सभी नगरी निकावे में हमने लगबग 330 करोड रुपे की रासी, 374 नगरी निकावे, उनके साथ साथ पांच छावनी परिशद भी संबलित है, उनको रासी ट्रांसफर किये, जन संख्या के अनपात में, एक नगरी निकाव को कम से कम 20 लाक से लेके 11 करोड रुपे तक साथ के हिसाफ से, जन संख्या के हिसाफ से बड़े हैं उनको ज्यादा, और एकर छोटी नगर पंच्चाच है तो उनको उसके हिसाफ से, ये रासी मैंने सिंगल क्लिक के माद्धम से ट्रांसफर की है, और इस रासी का उपयोग, पेजल विवस्था के लिए, सीवरेज तथा नाली निर्मान के लिए, सड़क निर्मान के लिए, सड़क मरम्बत के लिए, कहिए कि गड़्ें, सड़क में गड़्ें अगर भरने की व्यवस्था नहीं है तो फिर होगा क्या, तो सड़क मरम्बत भी की जा सकती है, अधोसंदचना विकास के काम किये जा सकते हैं, गंदी वस्तियों में भी अदोसंदश्चा निर्मान के काम किया जा सकते हैं फोस अवसिष्ट प्रवंधन, यी गवर्नेंस, सहरी सुधार अगनी समझ सेवाएं अनेकों काम ऐसे थे जिनकी ज़रुवत थी अब इस रासी से आप तातकालिक ये काम संपन कर पाएंगे पिछले कुछ दिन पहले ही हमने ग्राम पंचायतों को सभी 22,800 ग्राम पंचायतों को 1555 करोड की रासी दी थी ताकि ग्राम पंचायतों में विकास के काम हो सके और आज नगरी निकायों के खाते में ये पैसा गया है आप सब जानते हैं कोविट का संकट है कोरोना से हम सब लोग लड़ाई लड़ रहे हैं और ये लड़ाई लंबी चलने बाली है मुझे बता जो खुसी है कि मद्दप्रदेश में काफी कुछ हमने नियंतरन किया है अब जितने पैसेंट आ रहे हैं लगबग उतनी स्वस्थ होके जा रहे है तो हमारे पास जो एक्टिब पैसेंट से मतलब जो अस्वस्थ अस्पतालों में भरती है उनकी संख्या चिंता जनक नहीं है और नीचे तक की भी हमने ऐसी व्यवस्थाएं खड़ी की है कि लोग कहते है कोरोना का फीक तो अब आएगा जून के अंत में आएगा कि जुलाई में आएगा उस समय भी इलाज में दिक्कत ना हो कि इसका प्रवंध हमने किया है आप सब नगरी निकायों के चुने हुए पृतनी धी है मेर नगरपाईल का अध्यक्ष नगरपंचात अध्यक्ष मैं आप सब से आग रह करना चाहता हूं कोरोना की कोई दबाई नहीं है कोई वैक्सिन नहीं है एक ही दवाई है, मौपे मास्क लगाएं, जब घरों के बाहर निकलें तो आपस में ना मिलें, दूरी रखें, छे, फिटकी, दो गजकी, सावन से बार-बार हाथ धोएं, सावजवनिक स्थानों पर ना थूंकें, ये मैं आपको इसलिए कह रहा हूँ कि आपको अपने अपने नगरी निकाएं में सब को समझा नाएं, लागडाउन हम अनंत काल तक जारी नहीं रख सकते हैं, आखिर आर्थिक गत्विधिया भी जरूरी है, इसलिए फैक्ट्री चलाने का दुकान खोलने का फैसला लिया, लेकिन कई जगे में देख रहा हूँ, भारी भीड उमर पड़ती है, और भीड इस वरूर पे इकट्ट्य होती है, कि करोनों का संक्रमन फैलने का खत्रा बढ़ जाता है, अब कौन रोकेगा इसे, जबाबदारी आपकी है, क्योंकि आप नगर को लीड करते हैं, उसलिए मैं आप सबसे आग रह करता हूँ, फिजिकल डिस्टेंस मैंटेन करवाएं, दुकानों में पांच से ज़्यादा लोगों की भीड ना रहें, बजारों में एक साथ भीड ना निकले, मास का हर हालत में लोग लगाएं, गाम भीड खत्रा जाता नहीं है, अगर खत्रा है तो सेहरों में जांग घनी आवा दिये, तो हमें सेहर बचाना है, जनता की सुरक्षा करना है, उसे साथधान करना है, इसमें भी नगरी निकाई सहयोग करें, मुझे पूरा विश्वास है कि आप सब का सहयोग मिलेगा, आप सब से एक और निवेदन करना चाहता हूँ, इस करोना ने कमर तोड़ दी है ब्यापार की, उद्धोग, धन्दे, काम, सब चौपट हो गए थे, अब हमको फिर से खड़ा करना है, इसलिए संकट के बाबजूद भी, बित्ती, इस्थिती, गडबड होने के बाबजूद भी, हमने समाज के हर वर्ग की, सेवा साहता करने की कौसिस किये, विद्धार्ति हो उनको छात्र पृत्ति की राशी दी, सामज एक सुरक्षा पेंसर गया हूं तो आप जानते ही हैं, भरपूर बाटा है हमने, पहले तीन महीने का, फिर दो महीने का, इसके बाद अब फिर बाटेंगे, रासन की कमीनी आने देंगे, निर्मान मजदूरों के सिर्मकों के खाते में पैसे डाले, किसानों को फसल भीमा योजना का पैसा दिया, बिपरीत परिस्तियों में रिकार्टोर खरीदी की, एक नहीं कई काम किये, और हमारे यसस्वी प्रधान मंत्री स्रीमान नरेंद्र मोदी जी, वादफुत नेता हैं, भारत का नहीं कई मावलों में विस्व का कुछ दिसा दिखाने का काम करते हैं, उनके नेतरत में हमने कोविट की लड़ाई लड़ी है, और अभी भारत सरकार ने बीस लाग करोर के पैकेज के आयनाउंस किया, मेरे वो जी गरीब भाई बेहन हैं जो, दुकानदार छोटे-छोटे, हाट थेला पे रखके फल बैचने वाले, सबजी बैचने वाले, गुम्टी पे चाए बैचने वाले, थेला लगा के पानी-पुडी बैचने वाले, गोल-गप्पे बैचने वाले, फुटपाथ पर रखके कोई सामान बैचने वाले, हमारे नाई भाई, कुर्सी जमिये कहीं भी भाई, साबुन लगाई, दाड़ी बनाई, उसी में से खर्चा चलाया, हमारे टेलर दरजी, छोटए-छोटए व्यफसाय करने वाले मेरे भाई बहन, जो रोज कमाते हैं, रोज खाते हैं, कोरोना ने उनकी हालत भी खराब कर दिये, अब उनके काम धंदे फिर से चालू करना है, उनकों हम सलकों पर नहीं छोड़ सकते हैं, मेरे गरीब बेहनों और भाईवों के लिए, उनकी बच्चों की पढ़ाई का इंतिजाम, फीस की विवस्था, और आप जानते हैं, आपको बता भी रहा हूं, फीस चाहिए, मेडिकल कॉलेज की हो, इंजरिंग कॉलेज की हो, बी-ए, बी-ए, सी, बी-काम, मे, मे, सी, एम-काम की हो, वो फीस भी मामा भरवाएगा, सरकार भरवाएगी, संबल उनकी जिन्दगी बदलेगी, पेटा बेटी के जनम के पहले, चार हजार जनम के बाद, बार हजार रुपया देने की विवस्था, ताकि गरीब बेहन कम से कम, बेटा बेटी को जनम देने के बाद, कुछ दिन आराम कर सकें, पहले भी थोड़ा आराम कर सकें, बिजली के बिल जिनके सो रुपया आते थे, पिछले साल मई, जून, अपरेल में, इस साल भी आप पचास ही लेंगें उनसे, ये बड़े बड़े बिल देखके घबराना मत, तो सब को छोटा कर दूँगा, इसलिए सो की जगें पचास रुपया, जिनके सो से लेके चार सो के बीच आए उनसे सो रुपया, और जिनके आप बिजली ज़दा जली और चार सो से ज़दा आए, उनको आधा बिल जमा करना है, बाकी जाँच के बाद देखा जाएगा, ये बड़े बिजली के बिल समस्था नहीं बनने दूँगा, उसके निर्देश भी आपके पास आने वाले हैं, फैसला कर दिया है, इस वार कोविट के कारण बेटियों की साधी नहीं हुई लेकिन इसी ज़दा में बिटियों की साधी की व्यवस्था, एक्सिडेंट में मौत हो जाए तो चार लाग, सामानी मृत्यों पर दो लाग, अंतिम संसकार के लिए पांच हजार, यह संबल योजना बंद कर दी थी फिर से चालू की ताकि गरीबों को सहरा मिले, ताकत मिले, संबल मिले, संबल गरीबों का बल है, लेकिन छोटे-छोटे व्यवसाईओं का काम धंदा भी चालू करवाना है, और इसलिए, भारत के यसस्वी प्रधान मंत्री स्रीमा नरेंदर मोधी जी को, भावत धन्यवाद देना चाहता हूं, भृदे से उनका भी नंदन करना चाहता हूं, उन्होंने प्रधान मंत्री पथ विक्रेता आत्म निर्भर निधिकारिकं प्रारंब किया है, इसके अंतरगत सभी पथ विक्रेता विफसाईयों को ब्याज मुक्त रिउन उपलब्ध करवाया जाएगा, इसी योजना के साथ, इसी योजना मेराज के सहरी पथ विफसाईयों को लाभान्वित करने के उद्देश से, सहरी पथ विफसाईयों उत्थान योजना प्रारंब की जा रही है, इसी योजना के अंतरगत, मेरे गरीब छोटे छोटे विफसाईयों को लाभान्वित करने वाले, उनको दस अजार रुपे बर्किंग कैपिटल के रूप में उपलब्ध करवाए जाएंगे, ये बैंक को पलब्ध कराएंगे, ये लौन होगा, गारंटी सरकार लेगी, और साथ प्रिश्द व्याज, केंद्र सरकार के माध्यम से भरा जाएगा, लेकिन हमने ये भी तेह किया है, के साथ प्रिश्द के अलावा, जो बाकी व्याज और लगेगा, वो व्याज मद्ध प्रिश्द की सरकार भरेगी, तो ये वर्किंग कैपिटल जो आपको मिलेगी, गरीब बहन और भाईयों को छोटे-छोटे व्याज साईयों को मिलेगी, उस पर उन्हें कोई ब्याज नहीं देना है, गारंटी वी सरकार देगी, इस योजना के कारण, आपके ठप पड़े हुए काम धन्दे, फिर से चालू हो पाएंगे, अभी अभी मैंने एक पोर्टल का सुवारंब किया है, ये जितने भी मेरे सहरी छोटे व्यवसाई भाई बहन हैं, इनकी जानकारी एक इस्थान पर एक इकरिट डेटा के रूप में सुविक्रिट करने के लिए, ये पोर्टल प्रारंब हो रहा है, सारे पथ व्यवसाई जिनका मैंने नाम लिया, छोटी गुम्टी में, हाट ठेले पे, सडक पे रहकर व्यापार करने वाले, उनका पंजियन किया जाएगा, रेजिस्ट्रेशन किया जाएगा, ये रेजिस्ट्रेशन का कारिय, पंजियन का कारिय, हमारा नगरी विकास और आवास विभाग, कि सभी कारियाले, सभी कारियालों में भी होगा, और MP online के कियोस के माध्धम से भी किया जाएगा अब मेरा आप सबसे निवेदन है और आपके माध्धम से मेरे सभी पत्व वेफसाईयों से छोटे छोटे वेफसाईयों से आग रहे है कि वो अपना पंजियन करवाएं बैंकों से टाई अफ हो गया है बिना गारंटी की ये रासी आपके दफसाई को प्रार्म करने के लिए दी जाएगी और जैसा मैंने बताया इसका व्याज आपको नहीं देना पड़ेगा मेरे प्रीये बेहनों और भाईयों संकट के समय ये रासी आपके लिए संजीव निशिद्ध होगी और इससे अपने ठप पड़े बिजनिस और व्याफसाई को आप पुना प्रारंभ कर सकेंगे जिंद्गी की गाड़ी पट्री पे आएगी और आप सिर से मुस्कुरा सकेंगे इसके लिए योजना आपके लिए बड़ी उप्योगी और महत्पून सिद्ध होगी मेरा पूरा विश्वास है कि आपकी जिंद्गी की रफ्तार फिर से आपकी जिंद्गी रफ्तार पकड़ सकेगी और इसलिए बड़ी प्रसनिता के साथ आज इस पोर्टल का मैं सुवारंब कर रहा हूँ बहुत बहुत धन्यवाद कुछ लोगों से करते हैं ये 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 भोपाल से मुनियस जाटप जुड़े हैं क्या मुनियस क्या पानिपूरी चाट का ठेला लगाते हो अच्छा भही नूतन काले के सामने कितने पैसे की जरुत पड़ेगी इसके लिए फिर चालू करने के लिए दसजार मकाम चल जाएगा अपना अभी तो पानिपूरी का काम सुरू करो बागी देखेंगे दसजार तक का लौन इससे मिलेगा भी आज हम लोग जमा करेंगे बताई दी आपको और गारंटी भी लेंगे ठीक है भी या मुनियस हाँ सब को बताओ ताकि बागी लोग भी इसका लाब ले सके संजे कुछ वा है क्या हाँ कुछ बोला है बेटा संजे क्या करोगे भी जा सब्जी का ठेला कालोनियों में या सड़क पे एक जगे खड़े रहते हैं कोला रोट पर कितना रोप्या लगता सब्जी का ठेला चालू करने में यदा सजार में काम चल जाएगा ठीक है बढ़ाई आपको और बाकी को भी सूचित करना जो जरूरत मंद हो उज्जेन में चलिए लाव उठाईए अनीता जेन जी उज्जेन क्या करती है नीता जी वो यह हाठ ठेला में कि एक जगे दुकान पर कहीं इधार बैठाओं मैं पहचानती हूँ मुझे अब मुझे पहचानती हो आप पहचानती हो योजना कैसी है यह मेरी बाद ध्यान से सुनी थी चलिए अब आपको यह दसजार रुपे मिलेंगे बैंक से ब्याज हम भरेंगे सरकार भरेगी और गारंटी भी लेंगे आपको यह पैसे दसजार बापस दीरे-दीरे करने पड़ेंगे ठीक है ना इसमें काम चल जाएगा नरें सिंग बैस नमस्ते भांजे क्या करते हो भी या क्या करते हैं काय की दुकाने ने सब्जी बैचते हैं खेरी से खेरी लगाते हैं खेला से खेला से बैचते हो हाथ खेला से तो यसी होजना से साहरा मिल जाएगा न आपको इससे खर्चा पानी चल जाएगा काम धंदा सुरू हो जाएगा है चलो भी अच्छे से चालू करो महापौर जी भी बैठी है सामने उनको भी नमस्कार नमस्ते बिलकुल ठीक है अब आप रेजिस्टेशन आप रेजिस्टेशन बहुत परिशान हो रहे थे और आपने बहुत अच्छी योजना निकाली है कि भ्याज भी इनको नहीं देना है हम पूरा पोशिश करेंगे हमादी नगदिनम की पूरी टीम पोशिश करेंगी कि कि किसी भी द्राइगी हो किसी तरह कि कोई परिशानी नहीं हो हम सब की ड्यूटी है कि अपने गरीब भाई वेनों को कोई परिशानी ना हो कोई दिक्कत ना हो संकट के समय हम उनके काम आ सके अगर निकम की पूरी टीम समर्पित होके लगेगी तो बहुत लाब मिलेगा धनिवाद आपको सतना में सीला कुसवा बैठी है क्या कैसी हो सीला बेहन काई की दुकान लगाते हो सब्जी की सब्जी की दुकान कहां सतना ही में लागडाउन में तो काम धंदा बंद रहा होगा अब चालू करना है तो उसी के लिए मेरी बेहन ये योजना है इसकी गारंटी भी सरकार लेगी दसजार रुपए बैंक देंगे ब्याज भी हम भरेंगे ठीक है इससे काम चल जाएगा ठीक है तो फिरसे काम धंदा सुरू करो सीला बेहन ठीक है मेरी बेहन प्रमोस सौनी जी बेठें क्या करते हो प्रमोस अब इससे दसजार रुपए से काम चल जाएगा ठीक है बेटा आज तो सरकार भरेगी और गारंटी भी लेगी काम धंदा ठीक करके दीरे दीरे बैंक को लोटा देना ठीक है बईया बविता इन दौर में है क्या नमस्ते बविता बेहन क्या हाले हैं क्या काम करते हो आप अलू के आज ये हाट ठेले बैए की दुकान लगा के हाट ठेले बैए रोट पे ठेले में अभी तो लागडाउन में तो सब बरबाद हो गया हो गहाँ अब फिर से चालू करना है इसलिए ये योजना बनी मेरी बेहन इससे अपन फिर से अपना काम धंदा चालू कर पाएंगे योजना के बारे में जानकारी है या आपको के सरकार गारंटी लेगी और आज भी हम भरेंगे और बागी पैसा बैंक देगा तो दस हजार में सुरू हो जाएगा ना काम अपनी है काफी कुछ हो जाएगा एक बार चालू हो जाए तो फिर उसी से कमा के देते रहेंगे ये बस आपका काम जन्दा अच्छा चल जाए मेरी बेहन तीक है अमर जी बैठें, अमर जी, अमर क्या करते हो, सबजे कही काम है, अभी क्या हुआ, सबजी बिक पाई की निए बिक पाई बीच में लाग रहा हुआ, अब चालू होगे ही होगे है, अभी भी नहीं हुआ, अच्छा, अच्छा, इसलिए योजना चालू कर रहे हैं कि फिर से जिंदगी पट्री पे आया और ये पैसा मिल जाए तो सबजी बैचना फिर से सुरू हो जाए, अभी एक जगे बैचते हो आप या हाठ थेले में लेके घूमते हो, एक जगे इस सड़क पे, अच्छा, एक दिन में कितने की सबज विख जाती ही वैसे सामाने दुनों में, और उसमें, हजार पंद्रा सो की, और उसमें हजार पंद्रा सो में बचते कितने होंगे, दो तीन सो रुपे, तो परिवार चल जाता है, ठीक बहिए, या फिर से गाड़ी जिंदगी की सुरू करो आप है ना, ठीक बहिए, दतिया में सिवराज सिंग बैठे हैं क्या, नमस्कार, क्या करते हो सिवराज भाया, काई की, अज़ा ताले चावी की दुकान, अभी ताले चावी की दुकान, अभी ताले चावी की दुकान, सड़क पर लगाते हैं, गुम्टी उम्टी हैं, अज़ा इतने ताले चावी बिग जा तो तीन सो मार्जिन मिल जाता है अभी ये करोना के काल में तो नहीं चल पाया होगा ना बिजनिस अभी तो बाते किसी काफिश नहीं है अब इसलिए ये योजना लेकर आएं कि एक बार फिर से काम दंदा चालू हो जाए पैसे की वर्किंग कैपिटल की व्यवस्ता हो जाए तो फिर से चल पड़ेगी गाड़ी ठीक है ना दसजार रुपे में क्या किया रहे है हाँ ब्याज नहीं तो ब्याज ही माट डाले तो ब्याज हम लोग भर देंगे केंदर और राजसरकार मिलके ठीक है बस आप मुस्कुराते रहो और जिन्द की अच्छी चलती रहे है ना कौसल या पाल भी बैठी है क्या करती हो वेहन कोसल या जा बIGHT गया तहीं किसी बचत सअ रहे हैंने कि भी hall देजा जाती तो कन चल जाता है अब यह पैसे मिलेंगयिंग इससे चल जाएगा ठीक से काम देना हाँ इसलिए तो हुई है बास जितना देना है बागी ब्याज याज तो भरेंगे आपको बहुत अच्छे से आप लोग अपने कामधंदा शुरू करें सभी को बहुत सुवकाम नाएं और जिनको मैंने जानकारी दिये आज के कारिगम के मादनें से वो बागी को भी जानकारी दें अपनी कौसिसी रहेगी कि जादा से जादा लोगों को ये पैसा मिल जाए और उनका कामधंदा चालू हो सके एक बार फिर से सभी नगरी निकायों के हमारे महापौर नगर पाइलका के अध्यक्ष नगर निगम के महापौर नगर पंचात के अध्यक्ष सभी मेरे पत्विक्रेता भाई बहन और अधिकारी गण सबको मैं धन्यवाद देता हूँ और नगर निगम नगर पाइलका नगरी निकायों के अधिकारियों से मेरा कहना है के पूरी मेहनत और इमानदारी से इस सारे काम को करें रेजिस्टेशन करवाएं ताकि अधिक से अधिक लोग इसका लाब उठा सकें और गरीबों की जिन्दी बदल सके हम बहुत बहुत धन्यवाद